लगातार क्वेरी आ रही है मार्केट में गिरावट और वोलेटिलिटी से सारे सेक्टर गिर रहे हैं, राइट? कहां दाव खेला जाए समझ नहीं आ रहा है, तो इसका आंसर ढूंढने की कोशिश करते हैं और वहां पर आएगा अंडर वैल्यू सेक्टर, राइट? यानी ऐसा सेक्टर जिसके शेयर ज़्यादा गिरे हुए हैं और वैल्यूएशन भी भैया मस्त सस्ते मिल रहे हैं। तो कैसे सोचते हैं, कैसे समझते हैं, इसको देखने की कोशिश करते हैं। तीन ऐसे सेक्टर के बारे में बात करूंगा जिसमें अभी काफ़ी पोटेंशियल है, क्योंकि इन्होंने रिलेटिवली उतना परफॉर्म नहीं किया जैसा मार्केट ने किया है, लेकिन आने वाले टाइम में इंडिया के कंजप्शन ग्रोथ, पॉपुलेशन ग्रोथ और वर्ल्ड वाइड एक्सपेंडिचर का फायदा इन सेक्टर को मिल सकता है। तो तीन सेक्टर की बात कर रहे हैं, हर एक सेक्टर की एनालिसिस करेंगे, चीज़ों के डीप में जाएंगे, एक नया नज़रिया लेंगे, क्योंकि आपको पता है लगातार ये सीरीज़ हमने शुरू की हुई है। प्लीज़ इस सीरीज़ की हर एक वीडियो को देखिएगा तो आप इस फंडामेंटल एनालिसिस की दुनिया में बहुत बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि हर एक वीडियो में हम एक अलग सोच देने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि सोच की जब कड़ी मिलाएंगे तभी चेन बनेगी मजबूत वाली। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बिना कंजूसी किए, क्योंकि नोटिफिकेशन ऑन रहना जरूरी है। अब स्टॉक मार्केट में अगर आप कहीं भी फंसे हैं तो आप हमारा App Download कर लीजिए, वहाँ पर हेल्प का ऑप्शन है जहाँ से आप अपनी क्वेरी पूछ सकते हैं और हमारी टीम वहाँ पर अवेलेबल है हेल्प करने के लिए। और साथ में मार्केट की गिरावट में फंडामेंटल एनालिसिस सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे कि आप अच्छे स्टॉक को सेलेक्ट कर सकें। तो फंडामेंटल, टेक्निकल और ऑप्शन तीनों क्लासेस अवेलेबल हैं। मज़े की बात क्या, दीपावली महा डिस्काउंट 25% का ऑफर, दीपावली के बाद ऑफर नहीं मिलेगा, तो ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड कीजिए और फ़ायदा लीजिए। तो देखिए, एक है housing finance, दूसरा है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और तीसरा है हेल्थ केयर। नाम आपके सामने है। अब housing finance मार्केट को क्यों लिया है, पहले इसको समझने की कोशिश कीजिएगा कि इंडियन housing finance मार्केट ने 2019 से 2023 तक 12.6% सीएजीआर का रिकॉर्ड ग्रोथ दिखाया है, जो बढ़ती डिस्पोजेबल इनकम, स्ट्रांग डिमांड और ज्यादा प्लेयर के सेगमेंट में आने की वजह से हुआ है। हर दिन नए प्लेयर आ रहे हैं, आपको पता ही है। पिछले दो फिस्कल में अफोर्डेबिलिटी में सुधार आया है क्योंकि प्रॉपर्टी रेट स्टेबल रहे हैं और बोरोवर की इनकम बढ़ी है। ये भी आपको पता है इंडिया में लोगों का इनकम बढ़ा है, तभी लोग housing finance करके ले पा रहे हैं। तो 2023 तक housing finance का टोटल क्रेडिट आउटस्टैंडिंग 28.7 ट्रिलियन तक पहुंच गया। 28.7 ट्रिलियन, समझिएगा। और फिस्कल 2023 में हाउसिंग मार्केट ने 16.7% का ग्रोथ दिखाया। मैं बार-बार हर वीडियो में कहता हूं 12% के ऊपर धमाका। ये ग्रोथ यंग पॉपुलेशन की एस्पिरेशन और राइजिंग डिस्पोजेबल इनकम के साथ मेट्रोज में माइग्रेशन, टीयर 2 और टीयर 3 सिटी में डिमांड के बढ़ने की वजह से हुई है। अब सबको घर चाहिए। कोविड के बाद लोगों का थॉट प्रोसेस बदला है, लोग पैसे खर्च कर रहे हैं और चीजें बेहतर निकल के आ रही हैं। और वहां पर अगर आप ग्रोथ देख रहे हो तो 13-15% के करीब का सीएजीआर का ग्रोथ आपको दिख रहा है।
अब की प्लेयर कौन से हैं? तो L I C housing finance, Bajaj housing finance जो अभी अभी लिस्ट हुआ है, कौन कौन bajaj housing finance में फंसे हुए हैं थोड़ा सा कमेंट में बता दीजिएगा। pnb housing finance, Can finance और आईसीआईसी होम फाइनेंस। अब यहाँ पर अगर आप ग्रोथ देखो bajaj housing finance का तो 24.4% का सीएजीआर, यानी अगर बिना किसी डिस्कशन के जाएं तो राजा बाबू स्टॉक तो सीएजीआर के आधार पर दिख रहा है। अब दूसरा सेक्टर अगर हम देखें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, तो आपने समझ लिया पहले housing finance हमने कैसे सोचा, क्या की पॉइंट निकाले, कैसे उसका ग्रोथ एंगल निकाला और फिर आपको लीडर के बारे में बता दिया। तो यानी हम कोई बाय सेल नहीं दे रहे बल्कि सोच दे रहे हैं, क्योंकि जब तक आपके पास सोच नहीं होगी तब तक दिशा नहीं मिलेगी। फिर उसमें अब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में कि भैया आईटी और बीपीएम सेक्टर इंडिया का जो है अब एक बड़ा ग्रोथ कैटलिस्ट बन गया है, जो जीडीपी और पब्लिक वेलफेयर में बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन दे रहा है। जीडीपी कंट्रीब्यूशन फाइनेंशियल ईयर 2023 में आईटी इंडस्ट्री ने इंडिया के जीडीपी का 7.5% हिस्सा लिया। ये 2025 तक, पता है 2025 तक, 24 में खड़े हैं, 10% तक पहुंचने की उम्मीद है। तो आप सोच लीजिए। रेवेन्यू ग्रोथ, इंडिया की टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री 2030 तक अपना रेवेन्यू डबल करके 500 बिलियन डॉलर तक पहुंचने की राह पर है। अभी कितना है? 240, double double double. Global dependency, IT जो इंडियन आईटी कंपनी का मेजर रेवेन्यू एक्सपोर्ट से आता है, इसलिए ये ग्लोबल आईटी स्पेंडिंग पर डिपेंड करती है, राइट। ग्लोबल स्पेंडिंग पे बात करें तो global technology spending enterprise software और आईटी सर्विसेज पर सीवाई 2023 में लगभग 2.3 ट्रिलियन यूएस डॉलर के आसपास था, जिसमें आईटी सर्विस ने 6.1% ईयर ऑन ईयर बढ़कर यूएस डॉलर में जो है ना 1.4 ट्रिलियन तक पहुंच गया। तो अब आप समझ लीजिए कि भैया क्या तगड़ा ग्रोथ है सिर्फ आईटी का, चाहे ग्लोबल चमक पकड़ लो चाहे इंडियन चमक पकड़ लो। अब इसमें की प्लेयर अगर आप देखोगे एज पर एनालिस्ट रेटिंग तो Tata consultancy, kpit technology, HCL technology, Infosys, Persistence. Again हमने आपको दिखाने की कोशिश की सेक्टर को। अब इससे क्या फायदा मिलता है अब बोलोगे, समझो मार्केट गिर रहा है, अब आपके समझ नहीं आ रहे बाबा क्या कैसे, तो अब आप ये समझ रहे हो कि ये सेक्टर चल रहा है, ये सेक्टर का इतना कंट्रीब्यूशन है, ये सेक्टर का ग्रोथ इस तरीके से, यानी अगर पाँच साल, पाँच सालों में हम देखें कि IT sector अगर हमें नीचे में मिलता है तो भैया हमें डरना नहीं है, जो सबसे ज़्यादा हम गलती करते हैं, क्योंकि बुल रैली रहता है तो हमें लूले लंगड़े सब समझ आते हैं, लेकिन जब मार्केट गिरता है तो वहाँ पे पहलवान भी हमें समझ में नहीं आता है, जबकि ये कहानी पहलवान की ही है। और इसीलिए कभी भी आप D I I, F I I की होल्डिंग देखो, बिग एच एन आई की होल्डिंग देखो, 80% पैसा हाथी में लगा होता है, चींटी में सिर्फ 20 पैसा की, मर भी गया तो तकलीफ नहीं है, याद रखिएगा इस बात को। और रिटेल भाई का बिल्कुल उल्टा।
अगर हेल्थ केयर मार्केट पे देखें तो इस मार्केट का ग्रोथ 2016 में 110 यूएस बिलियन डॉलर था, 2025 तक 638 यूएस बिलियन डॉलर पहुंचेगा। भैया कैसा ग्रोथ है, कमेंट में बता दो। एम्प्लॉयमेंट में बात कर लें तो 2024 तक 7.5 मिलियन लोगों का रोजगार दे रहा है, तगड़ा है कि नहीं है। प्रोफेशनल की डिमांड है 2030 तक इंडियन हेल्थ केयर प्रोफेशनल की डिमांड दोगुना होने की उम्मीद है, डबल डबल, क्योंकि इंडिया में सिर्फ 1.7 नर्स हर हजार लोगों पर है। तो अगर हजार लोगों पर 1.7 नर्स है तो ये बहुत बड़ा सेक्टर है जहां पे इंडिया की पॉपुलेशन जिस तरीके से बढ़ रही है इसकी तो सबसे ज्यादा जरूरत है। पब्लिक अगर एक्सपेंडिचर की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 2023 में हेल्थ केयर पर पब्लिक एक्सपेंडिचर 2.1% ऑफ जीडीपी तक पहुंच गया है। हेल्थ केयर मिनिस्टर ने एम फाइनेंशियल ईयर 2025 तक 2.5% करने का रखा है। और एक्चुअली देखा जाए तो जो हेल्थ केयर इंडस्ट्री हमारे इंडिया में है या जो हमें लोगों को सुविधा मिल रही है, मिडिल क्लास लोगों को सुविधा मिल रही है, अगर सच में हमें विदेश का लेवल लाना है तो ये लेवल बहुत ऊपर लेके जाना पड़ेगा। अब जैसे क्या हुआ, सरकार ने फोकस किया कि हम रेलवे सुधारते हैं, डिफेंस सुधारते हैं, वहाँ पर बदलाव आया ना, वो बदलाव एक्चुअली यहाँ आना है, क्योंकि मेडिकल हमारी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। सिर्फ दवाई खिलाना इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि एक सही इंफ्रा क्रिएट करना हमारी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। यूनियन बजट 2024-25 बात करें, health care sector को ट्रांसफॉर्म करने पर फोकस कर रहा है, जिसमें हेल्थ पे केयर जो एक्सपेंडिचर है 89,287 करोड़ तक बढ़ाने की बात है। आई बात समझ में जो मैं कह रहा था, बट एक्चुअली देखा जाए तो कहानी इससे भी ज़्यादा की है। हॉस्पिटल मार्केट 2023 में 98.98 बिलियन यूएस डॉलर की वैल्यू पर था और 2024 से 2032 तक 8% सीएजीआर के साथ बढ़ने की उम्मीद है और इसका एस्टिमेटेड वैल्यू 2032 तक 193 यूएस बिलियन तक पहुंचने का अंदाजा है। और मैं आपको एक बात बताता हूं, शायद आपने न्यूज़ पढ़ी हो ना पढ़ी हो, जितने विदेशी इन्वेस्टर हैं, ठीक है, वो अब इंडिया के हॉस्पिटल सेक्टर में इन्वेस्ट कर रहे हैं और वहां का स्टेक उठा रहे हैं। ये लेटेस्ट रिपोर्ट मैं आपको शेयर कर रहा हूं। तो समझो खेल शुरू हो गया है, वरना वो पैसे नहीं लगाते। समझ गए? तो पिक्चर बहुत बड़ी होके आने वाली है, वो आपको 5 साल के बाद दिखेगी। अब यहां पर हेल्थ केयर मार्केट साइज का ग्रोथ ट्रेंड देखें तो आप 22% सीएजीआर है, क्योंकि जरूरत है, यहां जरूरत को पूरी करनी पड़ेगी और ये चीज विदेशी इन्वेस्टर समझ चुके हैं। ठीक है, अब यहाँ पर एज पर एनालिस्ट रेटिंग आए तो Fortis, Apollo hospital, global health, KIMS और एस्टर डीएम हेल्थ केयर जैसे दिग्गज नाम आते हैं। तो हमें सोचना पड़ता है, न्यूज़ पे नज़र करनी पड़ती है, क्यों बड़े-बड़े दिग्गज प्लेयर जो स्टेक खरीदते हैं वो अपना इंटरेस्ट चेंज करके हॉस्पिटल में क्यों आ रहे हैं। तो दिस इज द वे, जब हम सोचते हैं ना दोस्त, तब हम अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड बनाते हैं, क्योंकि आगे वाले आने वाले 5 या 10 साल में हम पैसे कमा सके, ना कि सारा पैसा एक जगह डाल दिए, कर्जा लेकर डाल दिए, फिर आज सोचे कि आज लिया तो कल से शेयर भरने लग गया, फिर परसों गिर गया तो अरे उसने डुबा दिया, उसने फंसा दिया। कोई फंसाता है, कोई आपके माथे पे बंदूक नहीं रखता। लोग, हर इंसान चाहता है आप सीखें, बॉस बने, बट आपके दिमाग में टिप्स ऐसा घुसा पड़ा है ना प्लस यूट्यूब पे इतनी सारी फ्री में चीज़ें अवेलेबल हो चुकी है कि आपका थॉट प्रोसेस बदल चुका है। आपको लगता है कि भैया हमें फ्री मिलना चाहिए टिप्स के तौर पे, ठीक है। जहाँ पे टीवी पे ऐड आते हैं, रेडियो पे ऐड आते हैं, किसी को तकलीफ नहीं होती है, लेकिन अगर यूट्यूब पे अगर कोई इंसान अपना ऐड कर दे, लोगों को तकलीफ होती है, अपना ऐड चला रहा है। सोच बदलिए, दुनिया बदलेगी। और वीडियो सच्ची और अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिएगा।